1984 के अंदर Ghostbusters पहली मूवी आती है, उसके बाद 1986 के अंदर द रियल Ghostbusters करके टीवी सीरीज स्टार्ट की जाती है, फिर एक्सट्रीम Ghostbusters करके एक और टीवी सीरीज स्टार्ट की जाती है। 1989 के अंदर Ghostbusters सेकंड मूवी आती है और 2021 में जाकर थर्ड मूवी Ghostbusters की Ghostbusters Afterlife करके एक और मूवी आती है, थर्ड मूवी होती है। फिर 2024 में Ghostbusters Frozen Empire करके जो हमारे सामने मूवी आती है। फिलहाल हम Frozen Empire, Ghostbuster Frozen Empire के बारे में चर्चा करने वाले हैं। ऐसे मैंने आप लोगों को इतना क्यों बताया इस मूवी के बारे में, बस ऐसे ही मैंने सर्च किया, मुझे पता चला, सोचा आप लोगों को बता दूं। मतलब पता चलना चाहिए ना सामने वाले को पता है कि नहीं पता है। खैर छोड़ो, अगर इतनी हिस्ट्री मैंने इस मूवी के बारे में सर्च ना करके अगर रियल हिस्ट्री के बारे में सर्च की होती तो मैं शायद यूपीएससी क्रैक कर चुका होता। हाँ, तो चर्चा कर लेते हैं Ghostbusters Frozen Empire यानी नई मूवी के बारे में। ये वैसे मूवी जो है वो अभी ओटीटी के प्लेटफॉर्म, मतलब अमेज़न के ओटीटी के प्लेटफॉर्म पर रिलीज की गई है। हाँ, ये थिएटर में आई थी, मैं इसको थिएटर में उस वक्त नहीं देख पाया था। उसके पीछे रीजन क्या करोगे यार, रीजन जान के मूवी पर फोकस कर लेते हैं ना। इस मूवी की कहानी पर आते हैं। देखो, इसमें एक टीम दिखाई गई है जो भूतों को पकड़ती है, और सच में ये कैसे भूत हैं यार जो गैजेट से पकड़े जाते हैं। मुझे तो वो गैजेट वाला पंगा समझ नहीं आया। हमारे अगर यहाँ भूत आ जाए तो उसको यार मंत्रों से कैद किया जाता है। खैर दूसरा देश, वहां के रीति रिवाज अलग चल रहे हैं। और इस बार मूवी के अंदर एक एक्सट्रीम लेवल या नेक्स्ट लेवल पे कह सकते हैं कि मूवी चली गई है। यहाँ पर भूतों को, मतलब इस बार भूत नहीं, भूतों का देवता आ जाता है। अब ये टीम भूतों के देवता को कैसे पकड़ती है, उसे रोक पाती है नहीं रोक पाती है, क्योंकि वो भूत जो है वो भूतों का देवता जो है वो दुनिया के ऊपर कब्जा करना चाहता है। मैं सच कह रहा हूँ, ये हॉलीवुड वाले या तो हमें भूतों के हवाले करेंगे या इस दुनिया को तबाह कर देंगे एक दिन। अब आते हैं मूवी के अंदर अच्छा क्या है बुरा क्या है। अच्छे के बारे में बात कर लेते हैं। देखो, इसकी इस मूवी में वीएफएक्स काफी बढ़िया है और एक जो करेक्टर है नदीम करेक्टर करके, नदीम जिसका नाम है, मतलब नदीम जो नाम से करेक्टर, वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया क्योंकि वही है जो इस मूवी में हंसी ला पाता है आपके चेहरे पर। मतलब उसके अलावा जो इसमें शब्द लिखा गया है ना, जो जॉनर है कॉमेडी, वो बस नाम नाम का है। अगर वो नदीम करेक्टर ना होता तो मुझे मुश्किल से ही कुछ एक सीन के ऊपर हंसी आई थी, वरना वो आती ही नहीं। अब अच्छे के अलावा जो अच्छा नहीं है उसके बारे में बात करें तो देखो यार, कहानी इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग मुझे नहीं लगी। हाँ, शुरू से लेकर आखिर तक इस मूवी के साथ बंधे रहना यार वो बहुत ज्यादा मुश्किल टास्क हो जाता है। इतनी कुछ चीजें होती हैं जो मतलब वो बोर करने लग जाती है। कुछ एक सीन ऐसे होते हैं यार, हमें लगता है कि यार ये चीज क्यों है, किस लिए है, इसका रीजन क्या है। बस हाँ, वैसे रीजन तो नहीं लगाना चाहिए, मतलब लॉजिक तो ना ही लगाना मूवी के अंदर। मूवी के अंदर देखो ऐसा कुछ खास है नहीं जो आप इस मूवी को बहुत ज्यादा पसंद करेंगे। हाँ, कुछ ऐसा भी नहीं है जो आप इस मूवी से नफरत कर सको। मतलब कि ये मूवी बैलेंस करती है अच्छा और बुरे के बीच में, मतलब नफरत भी नहीं कर पाओगे, प्यार भी नहीं कर पाओगे, एक बैलेंस बनाने की कोशिश करती है। मूवी में आप देखोगे कि इसमें एंटरटेनमेंट देने की कोशिश की गई एक एडवेंचर के तौर पे, कॉमेडी के तौर पे, लेकिन वो एडवेंचर या कॉमेडी उतनी कामयाब नहीं हो पाती, उतना एंटरटेनमेंट आपको नहीं मिल पाता जिसमें इतनी इसकी कोशिश की गई है। तो मेरे लिहाज से, मेरे पर्सपेक्टिव से तो मुझे मूवी इतनी कुछ खास नहीं लगी। हाँ, वन टाइम कंसिडर कर सकते हो, इतना कोई खून खराबा नहीं है। एंडिंग मुझे इस मूवी की कितनी खास पसंद नहीं आई। वो यार लास्ट वाला भूत या भूतों का देवता मुश्किल से तो वो बाहर आता है और आसानी से चुटकी बजाते वो अंदर चला जाता है, और जो भी उसके अंदर जाने का एक तरीका होता है या वो पकड़ा जाता है वगैरह वगैरह। कहोगे कि यार तुम स्पॉइलर दे रहे हो, यार स्पॉइलर तुम लोगों को पता चल जाएगा कि लास्ट में पकड़ेंगे नहीं पकड़ेंगे, ब्लैब ब्लैब ब्लैब, या मतलब मैंने स्पॉइलर तो नहीं दिया है ना, खैर तो वो मुझे इतना कुछ खास पसंद नहीं आई इसकी एंडिंग। बाकी हिंदी डब और इंग्लिश के कंपैरिजन में बात करूं तो मुझे हिंदी डबिंग सही लगी, क्योंकि यहाँ तो कंपैरिजन कर सकते हैं ना, थिएटर में तो नहीं कर पाता क्योंकि एक ही टाइम में मतलब ये जो रुपए होते हैं मैं सिर्फ हिंदी पे ही खर्च करता हूँ, इंग्लिश पे यार मेरे पास इतने फालतू या कह लो <laughs> इतना रुपया नहीं है या मतलब टाइम नहीं होता कि मैं एक बार हिंदी में देखूं फिर इंग्लिश में जाके देखूं। नहीं भाई, ओटीटी पे है वो वहां पर आ जाती है तो वहां मैं कंपेयर कर लेता हूं, मतलब दो बार नहीं, कुछ कुछ चीजें जो है वो कंपेयर करने के लिए कहां पर रैंडमली मैं सेलेक्ट कर लेता हूं, वहां पे मैं कंपेयर कर देता हूं। तो मुझे वो एक डिसेंट डबिंग लगी, मूवी ठीक है, आपको वन टाइम कंसिडर कर सकते हो, फैमिली के साथ देख सकते हो, कोई खून खराबा नहीं है। मेरी तरफ से तो देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा फाइव आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। जो कमेंट आते ही नहीं है उनकी उम्मीदें मैं करे जा रहा हूँ। अगर नहीं देखे तो वन टाइम जैसे मैंने कहा कंसीडर कर सकते हो। बाकी देखो यार मैंने इसकी पुरानी वाली Movies तो नहीं देखी है, मैं कंपेयर कर सकूंगा यार पुरानी वाली मूवी कैसी होती थी, उसके लिहाज से ये कितनी अच्छी है या कितनी बुरी है। अगर आप लोगों ने देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि वो मूवी कैसी थी या टीवी सीरीज तो शायद मुश्किल से ही किसी ने देखी हो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।